अध्याय नो परम गुहिय ज्यान श्री भगवान ने कहा हे अर्जुन, चुंकि तुम मुझसे कभी ईश्या नहीं करते इसलिए मैं तुमें यह परम गुहिय ज्यान तथा अनुभूती बतलाऊंगा जिसे जानकर तुम संसार के सारे क्लेशों से मुक्त हो जाओगे यह ज्यान सब विद्याओं का राजा है जो समस्त रहस्यों में सरवाधिक गोपनिय है यह परम शुद्ध है और चुंकि यह आत्मा की प्रत्यक्ष अनुभूती कराने वाला है अतहय धर्म का सिध्धान्थ है यह अविनाशी है और अत्यम्त सुखपूरवक संपन्न किया जाता है यह परंतप जो लोग भक्ती में शद्धा नहीं रखते वे मुझे प्राप्त नहीं कर पाते अतहवे इस भोते जगत में जन्मम्रत्य के मार्ग पर वापिस आते रहते है यह संपूर्ण जगत मेरे अव्यक्त रूप द्वारा व्याप्त है समस्त जीव मुझ में है किन्तु मैं उनमें नहीं हूँ तथापी मेरे द्वारा उत्पन सारी वस्तुएं मुझ में इस्थित नहीं रहती जरा मेरे योग एश्वर्य को देखो यद्यपी मैं समस्त जीवों का पालक हूँ और सर्वत्र व्याप्त हूँ लेकिन मैं इस विराठ अपिव्यक्ति का अंश नहीं हूँ क्योंकि मैं स्रष्टि का कारण स्वरूप हूँ जिस प्रकार सर्वत्र प्रवहमान प्रबल वायू सदैवाकाश में इस्थित रहती है उसी प्रकार समस्त उत्पन प्राणियों को मुझ में इस्थित जानो हेकुंति पुत्र कल्प कांत होने पर सारे प्राणी मेरी प्रकृति में प्रवेश करते हैं और अन्यकल्प के आरंब होने पर मैं उन्हें अपनी शक्ती से पुन्हें उत्पन्द करता हूँ। संपूर्ण विराट जगत मेरे अधीन हैं। यह मेरी इच्छा से बारंबार सुतह प्रकट होता रहता है और मेरी ही इच्छा से अंत में विनश्ट होता है। हे धनन्जय, यह सारे कर्म मुझे नहीं बांध पाते हैं। मैं उदासीम की भाती इन सारे भोतिक कर्मों से सदय विरक्त रहता हूँ। हे कुन्ति पुत्र, यह भोतिक प्रकटी मेरी शक्तियों में से एक है और मेरी अध्यक्षता में कारे करती हैं। जिससे सारे चर तथा अचर प्राणी उत्पन्न होते हैं। इसके शासन में यह जगत बारंबार सजित और विनश्ट होता रहता है। जब मैं मनुष्य रूप में अवतरित होता हूँ, तो मूर्ख मेरा उपहास करते हैं। वे मुझ परमेश्वर के दिव्य सभाव को नहीं जानते। जो लोग इस प्रकार मोह ग्रस्थ होते हैं, वे आसुरी तथा नास्तिक विचारों के प्रतियाक क्रश्ट रहते हैं। इस मोह ग्रस्थ अवस्था में उनकी मुक्तियाशा, उनके सकाम कर्म तथा ज्ञान का नुशीलन सभी निश्वल हो जाते हैं। हे पार्थ मोह मुक्त महात्मजन दैवी प्रकृति के संरक्षन में रहते हैं। वे पूर्णतह भक्ति में निमग्न रहते हैं, क्योंकि वे मुझे आदी तथा विनाशी भगवान के रूप में जानते हैं। ये महात्मा मेरी महिमा का नित्य कीर्थन करते हुए, दड़ संकल्प के साथ प्रयास करते हुए, मुझे नमस्कार करते हुए, भक्ति भाव से निरंतर मेरी पूजा करते हैं। अन्य लोग जो ग्यान के अनुशिलन द्वारा यग्य में लगे रहते हैं, वे भगवान की पूजा उनके अद्वय रूप में, विविद रूपों में, तथा विश्वय रूप में करते हैं। किन्तु मैं ही कर्मकांड, मैं ही यग्य, फितुरों को दिया जाने वाला तरपन, आउशधी, दिव्य धनी, घी, अगनी तथा आहुती हूँ। मैं इस ब्रह्मान का पिता, माता, आश्रय तथा पिता मह हूँ। मैं गे, शुद्धी करता तथा ओंकार हूँ। मैं रिगवेद, सामवेद तथा यजुर्वेद भी हूँ। मैं ही लक्षे, पालन करता, स्वामी, साक्षी, धाम, शरणिस्थली तथा त्यंत प्रिय मित्र हूँ। मैं स्रिष्टी तथा प्रलय, सबका आधार, आश्रय तथा अविनाशी बीज भी हूँ। हे अर्जुन, मैं हिताप प्रदान करता हूँ, और वर्षा को रोगता तथा लाता हूँ। मैं अम्रत्यु हूँ और साक्षात म्रत्यु भी हूँ। आत्मा तथा पदार्थ दोनों मुझही में हैं। जो वेदूं का ध्यन करते तथा सोमरस का पान करते हैं, वे स्वर्ग प्राप्ति की गवेशना करते हुए अप्रित्यक्ष रूप से मेरी पुजा करते हैं। वे पाप कर्मों से शुद्ध होकर इंद्र के पवित्र स्वर्गिक धाम में जन्म लेते हैं जहां वे देवताओं का सा आनंद भोगते हैं इस प्रकार जब वे विस्तित स्वर्गिक इंद्रिय सुप को भोग लेते हैं और उनके पुन्य कर्मों के फल शीन हो जाते हैं तो वे इस मृत्यू लोक में पुन्ह लोट आते हैं इस प्रकार जो तीनों वेदों के सिध्धानतों में दड़ रहकर इंद्रिय सुप की गवेशना करते हैं, उन्हें जन्म मृत्युक का चक्र ही मिल पाता है, किन्तु जो लोग अनन्य भाव से मेरे दिव्य सरूप का ध्यान करते हुए निरंतर मेरी पूजा करते हैं, उनकी ज उनकी शद्धा पूरवक पूजा करते हैं, वास्तव में वे भी मेरी ही पूजा करते हैं, किन्तु वे यह तुटी पूरवक धंसे करते हैं, मैं ही समस्त यग्यों का एक मात्र भोकता तथा स्वामी हूँ, अत्य जो लोग मेरे वास्तविक दिव्य सभाव को नहीं पहचान पाते वे नीचे गिर जाते हैं जो देवताओं की पूजा करते हैं वे देवताओं के बीच जन्म लेंगे जो पितरों को पूजते हैं वे पितरों के पास जाते हैं जो भूत प्रेतों की उपासना करते हैं वे उन्हीं के बीच जन्म लेते हैं और जो मेरी पुजा करते हैं वे मेरे साथ निवास करते हैं। यदि कोई प्रेम तथा भक्ती के साथ मुझे पत्र, पुष्प, फल या जल प्रदान करता है तो मैं उसे सुईकार करता हूं। हे कुंति पुत्र, तुम जो कुछ करते हो, जो कुछ खाते हो, जो कुछ अर्पित करते हो, या दान देते हो, और जो भी तपस्या करते हो, उसे मुझे अर्पित करते हुए करो, इस तरहे तुम कर्म के बंधन तथा इसके शुभाशुब फलों से मुक्त हो सकोगे, इस सन्या के साथ पक्षपात करता हूं, मैं सबों के लिए संभाव हूं, किन्तु जो भी भक्ति पूर्वक मेरी सेवा करता है, वह मेरा मित्र है, मुझ में इस्थित रहता है, और मैं भी उसका मित्र हूं। हे कुंति पुत्र, निडर होकर घोशना कर दो, कि मेरे भक्त का कभी विनाश नहीं होता है। अपने मन को मेरे नित्य चिंतन में लगाओ, मेरे भक्त बनो, मुझे नमस्कार करो और मेरी ही पूजा करो, इस प्रकार मुझ में पूर्ण तया तल्लीन होने पर तुम निश्चित रूप से मुझ को प्राप्त होगे। अपने मुझे नहीं होता है। अपने मुझे नहीं होता है। अपने मुझे नहीं होता है।